हेलो दोस्तों, पूरी lucent hindi grammar gk के निचोड़ के इस वीडियो में आपका वेलकम दोस्तों। तो ये वीडियो का सातवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी छह पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ मिलने वाला दोस्तों आपको एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलने वाला दोस्तों, जो कि आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जिनमें hindi grammar पूछी जाती है। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ और पूरा वीडियो देखते रहिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। क्वेश्चन है, रणकुशल में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तत्पुरुष समास है रणकुशल में। नेक्स्ट है, पद्मासन में कौन सा समास होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बहुव्रीहि समास होगा पद्मासन में। नेक्स्ट है, अंजनी सुत में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट है, बहुव्रीहि समास है अंजनी सुत में। नेक्स्ट है, आशुतोष में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें बहुव्रीहि समास है। नेक्स्ट है, चंद्रमौली में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसमें द्विगु समास है। नेक्स्ट है, अठकोना में समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें द्विगु समास है। नेक्स्ट है, गंगा जल में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसमें तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है, यश प्राप्त में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कर्म तत्पुरुष समास है यश प्राप्त में। नेक्स्ट है, प्राण प्रिय में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कर्मधारय समास है। नेक्स्ट है, मुनिवर में कौन सा समास होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कर्मधारय समास होगा मुनिवर में। नेक्स्ट है, गृह प्रवेश में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसमें तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है, वक्रतुंड में समास कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें बहुव्रीहि समास है। नेक्स्ट है, रातों रात में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसमें अव्ययीभाव समास है। नेक्स्ट है, सतसई में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें द्विगु समास है। नेक्स्ट है, देश सेवा में समास है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है, पथ भ्रष्ट में कौन सा समास? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है, किस समास ने किस समास में दोनों पद मिलकर एक नया अर्थ प्रकट करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बहुव्रीहि समास में करते हैं दो पद मिलकर एक नया अर्थ। नेक्स्ट है, किस समास का पहला पद संख्यावाची होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, द्विगु समास का पहला पद संख्यावाची होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शब्द में कर्मधारय समास नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारतवासी शब्द के अंदर कर्मधारय समास नहीं है। नेक्स्ट है, किस समास का पहला पद प्रधान होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अव्ययीभाव समास में होता है पहला पद प्रधान। नेक्स्ट है, पंकज में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें बहुव्रीहि समास है। नेक्स्ट है, किस शब्द में यण संधि है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अत्याचार शब्द में है यण संधि। नेक्स्ट है, व्यायाम में कौन सी संधि है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसमें यण संधि है। नेक्स्ट है, निस्संतान में संधि है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसमें विसर्ग संधि है। नेक्स्ट है, निमोह का संधि रूप होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, निह प्लस मोह होगा, निमोह का संधि रूप। नेक्स्ट है, एक एक में कौन सी संधि? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसमें वृद्धि संधि है। नेक्स्ट है, नवोढ़ा का संधि रूप होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नव प्लस उढ़ा होगा, नवोढ़ा का संधि रूप। नेक्स्ट है, तिरस्कार का संधि रूप होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, तिर प्लस कार होगा, तिरस्कार का संधि रूप। नेक्स्ट है, सदाचार में कौन सी संधि है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें व्यंजन संधि है सदाचार में। नेक्स्ट है, उज्ज्वल का संधि रूप होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उत प्लस ज्वल होगा उज्ज्वल का संधि रूप। नेक्स्ट है, पर्यावरण में संधि है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यण संधि है पर्यावरण में। नेक्स्ट है, सन्मार्ग का संधि रूप होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सत प्लस मार्ग होगा सन्मार्ग का संधि रूप। नेक्स्ट है, रामायण रामायण का संधि रूप होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Ram plus ion होगा रामायण का संधि रूप। नेक्स्ट है, खड़ी बोली किस hindi की बोली है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पश्चिमी hindi की बोली है। नेक्स्ट है, रमेश ने कहा कि मैं नेहा के गाल पर तमाचा मारूंगा, इस वाक्य में करता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसमें रमेश करता है। नेक्स्ट है, उसने पढ़ा था, इस वाक्य में काल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें भूतकाल है। राम धीरे धीरे पढ़ता है, इस वाक्य में धीरे धीरे शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, क्रिया विशेषण शब्द है धीरे धीरे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन विशेष्य का भेद नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पुरुषवाचक नहीं है विशेष्य का भेद। उसका कोट पुराना है, वाक्य में पुराना है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विशेषण है वाक्य में पुराना। नेक्स्ट है, मैं यह काम अपने आप ही कर लूँगा, इस वाक्य में आप है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, निजवाचक सर्वनाम है आप। नेक्स्ट है, राम ने कहा कि वह बाजार जा रहा है, इस वाक्य में वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, वह सर्वनाम है। नेक्स्ट है, घर पर घर पर माँ है, वाक्य में पर किस कारक की विभक्ति है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अधिकरण कारक की विभक्ति है।
नेक्स्ट है, लड़का दौड़ता है वाक्य में लड़का किस संज्ञा का उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। नेक्स्ट है, कौन सा निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यह है निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण। नेक्स्ट है, जो सो में कौन सा सर्वनाम है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें संबंधवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट है, बाबा ने मुकेश को डंडा मारा कौन सा कारक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसमें कर्ता कारक है। नेक्स्ट है, पेड़ से पत्ता गिरता है कौन सा कारक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसमें अपादान कारक है। नेक्स्ट है, मरणासन में कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तत्पुरुष समास है मरणासन में। नेक्स्ट है, पंचानन में कौन में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बहुव्रीहि समास है पंचानन में। नेक्स्ट है, किस शब्द में वृद्धि संधि है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सदैव में है वृद्धि संधि। नेक्स्ट है, किस कारक में से विभक्ति का प्रयोग साधक के अर्थ में होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, करण के अर्थ में होता है। नेक्स्ट है, हे रमेश यहाँ आओ, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसमें संबोधन कारक है। नेक्स्ट है, संस्कृत के आकारांत शब्द होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, स्त्रीलिंग शब्द होते हैं। नेक्स्ट है, साकार में उपसर्ग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसमें स उपसर्ग है साकार में। नेक्स्ट है, चिड़िया का बहुवचन क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चिड़िया होगा, चिड़िया का बहुवचन। नेक्स्ट है, मानक hindi में पश्चिमी hindi की किन ध्वनियों का लोप हो गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, द्वित्व ध्वनियों का लोप हो गया है। नेक्स्ट है, देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ब्राह्मी लिपि से हुआ था देवनागरी लिपि का विकास। नेक्स्ट है, आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास किस भाषा से हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अपभ्रंश भाषा से हुआ है आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भाषा का अंग नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, लेख भाषा का अंग नहीं है। क्वेश्चन है, भाषा का निर्माण इनमें संयोग से होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ध्वनि चिन्ह के संयोग से होता है भाषा का निर्माण। नेक्स्ट है, भाषा शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भाष धातु से हुई है भाषा शब्द की उत्पत्ति। नेक्स्ट है, hindi भाषा का कौन सा रूप मानक hindi के रूप में स्वीकार किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, खड़ी बोली का रूप स्वीकार किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से hindi भाषा की लिपि ऑप्शन नंबर ए, देवनागरी लिपि है hindi भाषा की। नेक्स्ट है, hindi भाषा में बोलियों की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुल मिलाकर 18 बोलियां हैं hindi भाषा में। नेक्स्ट है, hindi को भारत की राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनपचास को स्वीकार किया गया था राजभाषा के रूप में hindi को। नेक्स्ट है, संघ की भाषा hindi और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 343 में कहा गया है। नेक्स्ट है, दही शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यह पुल्लिंग शब्द है। आज आज संचार माध्यमों में hindi भाषा किस रूप में प्रयोग होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मानक रूप से प्रयोग होती है। नेक्स्ट है, ड का उच्चारण स्थल होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नासिक्य होती है ड का उच्चारण स्थल। नेक्स्ट है, समूहवाचक संज्ञा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अंगूर है, जो कि समूहवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट है, संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं कहलाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है। इन शब्दों को हम तत्सम शब्द कहते हैं। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, गोधूम है जो कि तत्सम शब्द है। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मुँह है जो कि एक तद्भव शब्द है। नेक्स्ट है, वानर का तद्भव आंसर है ऑप्शन नंबर डी बंदर है वानर का तद्भव रूप। नेक्स्ट है, दर्शन का तद्भव रूप है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी दर्शन है दर्शन का तद्भव रूप। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उद्गम जो शब्द है वह एक तत्सम शब्द है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिच्छू जो शब्द है वह एक तद्भव शब्द है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित तत्सम तद्भव में कौन सा विकल्प अशुद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी चक्षु आंख, यह विकल्प अशुद्ध है। नेक्स्ट है, पहचान का तत्सम शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्रत्यय विज्ञान है पहचान का तत्सम शब्द है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शब्द से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आंसू जो शब्द है वह एक तत्सम शब्द नहीं है। नेक्स्ट है, देश में जन्मा शब्द कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी इसे हम देशज शब्द कहते हैं। नेक्स्ट है, गाड़ी शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यह देशी शब्द है। नेक्स्ट है, विदेशी शब्द से आए शब्दों को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इन्हें आगत शब्द कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से मुस्लिम शासन के प्रभाव से आया शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हवालात शब्द आया है मुस्लिम शासन के प्रभाव से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्द समूह में से देशज शब्द का उदाहरण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, समय और मलेरिया है देशज शब्द का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों में से फारसी शब्द का उदाहरण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, आवाज है फारसी शब्द का उदाहरण है। नेक्स्ट है, अलमारी शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगाली शब्द है अलमारी। नेक्स्ट है, फ्रेंच भाषा का शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अंग्रेजी भाषा का शब्द है फ्रेंच। नेक्स्ट है, केला का तत्सम शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कदली है केला का तत्सम शब्द। नेक्स्ट है, हल्दी शब्द का तत्सम शब्द है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हरिद्रा है हल्दी शब्द का तत्सम शब्द। नेक्स्ट है, स्रोत के आधार पर शब्द के कितने भेद है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पांच भेद है शब्द के। नेक्स्ट है, चाय किस भाषा का शब्द है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चीनी भाषा का शब्द है चाय। नेक्स्ट है, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वर्ण है भाषा की सबसे छोटी इकाई। नेक्स्ट है, hindi में मूलतः कितने वर्ण हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुल मिलाकर छियासी छियालीस वर्ण हैं hindi में। नेक्स्ट है, संयुक्त को छोड़कर hindi में मूल वर्णों की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मूल वर्ण चौवालीस है। नेक्स्ट है, hindi भाषा में कौन सी ध्वनियां हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, स्वर ध्वनियां हैं जो कि स्वतंत्र रूप से बोली और लिखी जा सकती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से अग्र स्वर नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो अ है वह अग्र स्वर नहीं है। नेक्स्ट है, hindi में स्वरों के कितने प्रकार है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पांच प्रकार है स्वरों के। नेक्स्ट है, hindi वर्णमाला में अंग और अह क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अयोगवाह शब्द है अंग और अह hindi वर्णमाला में।